Hi friends, एक number series का question देखते हैं, यहाँ पे कुछ numbers दीवे हैं, 1, 4, 12, 32, 80 और question mark, इनमें से कौन सा answer question mark की जगा बैठेगा, चलिए देखते हैं, तो क्या logic है, कैसे series को create किया गया है, कैसे इसके बाद 1 के बाद 4, 4 के बाद 12 आता है, यह logic हम जल्दी से समझते हैं, तो 1 के लिए क्या कर सकते हैं, 2 power 0 multiplied by 1 अगर करें, तो क्या मिलता है, यह 1 होता है, 1, 1, 1 हो गया, ठीक है, अब इसी को follow करेंगे, next करेंगे, 2 power 1 multiplied by 1 का next होता है, 2, so 2 और 2 मिल गया 4, same, अब 2 power 2 multiplied by 2 के बाद 2 के बाद, next लेंगे, 3, 3, so 2 power 2, 4 multiplied by 3, मिल गया 12, अब दुबारा से, इसके बाद क्या क्या होगा, 2 power 3, 2 लिया था, तो 3 लेंगे, और 3 लिया था, तो 4 लेंगे, 2 power 3 होता है, 8, और 4 से multiply करेंगे, मिल गया 32, जो यहां दिया होगा है, अब same, इसके बाद का क्या है, 2 power 4 multiplied by 5, तो 2 power 4 होता है, 16, 5 से multiply किया, मिला 80, अब same चीज करते हुए, आगे बढ़ते हैं, तो next क्या लेंगे, 2 power 5 multiplied by, इसके बाद क्या है, 6, तो 2 power 5 कितना होता है, 2 power 5 होता है, 32 और 6 साथ multiply करेंगे, 32 multiplied by 6 करेंगे, तो मिलेगा 192, जो आपको देखिए, यहां पे option में दिया हुए, मतलब इसका अंजर हमें क्या मिला, 192, उमिद है आप लोग को यह समझ में आया, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, थैंक यू, बाबाई